Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सेकंड ग्रेड के अंदर जो पीछे 2010 में क्वेश्चन आए थे वो किस तरह के क्वेश्चन थे। तो वीडियो आप शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना, साथ ही इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करना। आज का पहला क्वेश्चन है, थार का कल्पवृक्ष किसे कहते हैं? तो खेजड़ी को कहते हैं। राजस्थान की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? तो जयसमंद झील है। लांगुरिया गीत का संबंध किससे है? तो केला देवी से है। सृष्टि को किस राष्ट्रीय जूनियर खेल में मेडल प्राप्त हुआ था? तैराकी में। इसबगोल का उत्पादन कहाँ होता है? तो जालोर में होता है। दोस्तों इसके अंदर कुछ करंट अफेयर्स के क्वेश्चन है जो 2010 में आए थे, लेकिन अब जो करंट अफेयर्स के क्वेश्चन है वो आप देख लीजिए, फिलहाल जो वर्तमान समय है इसके करंट आने वाले हैं। अगला क्वेश्चन है, इसबगोल का उत्पादन कहाँ होता है? तो जालोर में होता है। सेम क्या है? जलमग्नता से उत्पन्न एक समस्या है। हाड़ौती पठार की मिट्टी क्या है? मध्यम काली है। तालाब ए शाही धौलपुर का निर्माण जहांगीर के किस मनसबदार ने करवाया था? तो सुलह खां ने करवाया था। अगला क्वेश्चन है, किस नदी पर ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर के अधीन हैंगिंग ब्रिज बनाया जाना प्रस्तावित है? तो चंबल नदी कोटा में। सामाजिक अक्षेक्षण का कार्य राजस्थान के किस जिले से प्रारंभ हुआ है? तो भीलवाड़ा से। गड़सीसर सरोवर कहाँ स्थित है? तो जैसलमेर में। अगला क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद में राज्य के मुख्यमंत्री के कर्तव्य निर्धारित निर्धारित है? तो अनुच्छेद एक सौ सड़सठ में। राजस्थान लोक सेवा आयोग का गठन कब हुआ था? 16 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को। पंद्रहवीं लोकसभा में राजस्थान से कितनी महिलाएं चुनी गई हैं? तीन महिलाएं, सोलहवीं में एक। अगला क्वेश्चन है, नवंबर 2010 में आयोजित एशियाई खेलों की व्यक्तिगत नौकायन प्रतिस्पर्धा में स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय का नाम है बजरंग लाल ताखरता। ये क्वेश्चन उस टाइम का करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा और गहरा महासागर कौन सा है? तो प्रशांत महासागर है। इन क्वेश्चनों से दोस्तों आपको पता चल जाता है कि किस तरह के क्वेश्चन है वो एग्जाम में आने वाले हैं। अगला क्वेश्चन है, मानसून पवनें ग्रीष्म ऋतु में बहती हैं तो समुद्र से स्थल की ओर। गेव सागर झील किस जिले में स्थित है? तो डूंगरपुर में। भारत का प्रमुख काजू उत्पादक राज्य कौन सा है? तो केरल राज्य। ऑपरेशन फ्लड के सूत्रधार है डॉक्टर वर्गीज कुरियन। भारत का गोल्डन फाइबर कहलाता है जूट। अगला क्वेश्चन है, भारत में सीमेंट कारखानों की सर्वाधिक संख्या कौन कहाँ पर है? तो राजस्थान में। हिमाचल पर्वत की नदियों की विशेषता क्या है? वर्ष भर वर्ष वर्ष भर बहती रहती है। झूमिंग कृषि प्रणाली मुख्यतः अपनाई जाती है मणिपुर मेघालय में। देश में नक्सलवाद की समस्या से सर्वाधिक प्रभावित राज्य कौन सा है? छत्तीसगढ़। बैंकों में बेस रेट पद्धति लागू की गई थी जुलाई दस में। जलवायु परिवर्तन पर कोपेन सम्मेलन कब हुआ था? सात से उन्नीस दिसंबर 2009। संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद की अस्थायी सदस्य हेतु चुनाव में भारत को कुल मत प्राप्त हुए हैं तो एक सौ सत्तासी।
भारत ने पंचशील सिद्धांतों की घोषणा की थी भारत चीन संधि उन्नीस सौ चौपन को। सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? अरुणाचल प्रदेश, उसके बाद में मिजोरम। भारत में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य राज्य कौन सा है? तो केरल। 1935 के अधिनियम की मुख्य विशेषता थी प्रांतों में स्वायत्तता। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी का असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पूर्ण बहुमत से 1920 में स्वीकृत हुआ था नागपुर अधिवेशन में। गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन की घोषणा 12 मार्च 1930 को की थी। अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को उनतीस अगस्त 1946 को पदभार सौंपा गया था तो संविधान प्रारूप समिति का अध्यक्ष बनाया गया था। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम कहलाता है भारत शासन अधिनियम 1919। अगला क्वेश्चन है, संविधान के अनुच्छेद चौवन के अनुसार भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन करते हैं लोकसभा, राज्यसभा, राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। राष्ट्रपति भारत में वित्तीय आपातकाल घोषित कर सकता है अनुच्छेद 360 के अंतर्गत। भारत की राजनीतिक व्यवस्था में देश का सर्वोच्च नेता, शासक एवं केंद्र बिंदु होता है प्रधानमंत्री। भारतीय संघात्मक व्यवस्था की प्रमुख विशेषता है शक्तियों का विभाजन। पूर्व प्रधानमंत्री जिसके प्रयासों ने नागरिकों के कर्तव्य भारत के संविधान में समाविष्ट किए हैं तो इंदिरा गांधी ने। अगला क्वेश्चन है, संविधान के भाग नंबर चार में राज्य के नीति निर्देशक तत्व निम्नलिखित है अनुच्छेद 36 से इक्यावन में। भारतीय जनता पार्टी अस्तित्व में आई थी 1980 में। मांडलगढ़ के निकट त्रिवेणी पर कौन सी तीन नदियां मिलती हैं? तो बेड़च, बनास और मेनाल। राजस्थान बजट 2010-11 के योजना व्यय में सर्वाधिक प्रावधान था ऊर्जा क्षेत्र का। अगला क्वेश्चन है, प्राचीन गणेश्वर सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं नीम का थाना से। अगला क्वेश्चन है, बिजक पहाड़ी कहाँ पर स्थित है? तो विराटनगर में स्थित है। राजस्थान में लोकसभा की कितनी सीटों पर चुनाव होता है? तो 25 सीटों पर चुनाव होता है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के जिले जहां से कर्क रेखा गुजरती है तो बांसवाड़ा और डूंगरपुर में। अगला क्वेश्चन है, अर्धशुष्क जलवायु वाला जिला कौन सा है? तो जोधपुर है। चौहान राजवंश का संस्थापक कौन था? वासुदेव चौहान। अगला क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण कब किया और क्यों किया? सुल्तान ने विद्रोहियों को शरण दी थी, इसलिए अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण किया था। पद्मावत के रचनाकार कौन है? मलिक मोहम्मद जायसी। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा चित्तौड़ को नाम दिया गया था खिजराबाद। अगला क्वेश्चन है, मंडोर के प्रतिहार माने जाते हैं क्षत्रिय। अगला क्वेश्चन है, राजा नागभट्ट प्रथम का राजवंश है गुर्जर प्रतिहार। पृथ्वीराज विजय के लेखक कौन है? जयानक भट्ट। अगला क्वेश्चन है, मालदेव के पश्चात मारवाड़ का शासक कौन बना था? चंद्रसेन। राजस्थान जाट क्षेत्रीय सभा बनाई गई थी 1931 में। अखिल भारतीय राज्य लोक परिषद का प्रथम अधिवेशन बम्बई में 16 से 18 दिसंबर दो उन्नीस 27 के बीच हुआ था। तरुण राजस्थान समाचार पत्र के व्यवस्थापक कौन थे? जयनारायण व्यास। राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई कितनी है? तो 1070 किमी। मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री बनाए गए थे शोभाराम कुमावत को। अगला क्वेश्चन है, अकबर द्वारा प्रताप के पास भेजा गया प्रथम राजपूत कौन था? जलाल खां। प्रताप की सेना का पठान सेनानायक कौन था? हकीम खां सूरी। अगला क्वेश्चन है, उदयपुर प्रजामंडल आंदोलन से संबंधित महिला कौन थी? नारायणी देवी वर्मा। त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर किस जिले में है? तो बांसवाड़ा जिले में है। जोधपुर के राठौड़ों की कुलदेवी जिनकी अठारह भुजाएं थी तो नागणेची माता थी। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान स्टेट केमिकल वर्क्स कहाँ स्थित है? तो डीडवाना में। संत भूरी बाबा अलग का कार्य क्षेत्र था मेवाड़। फूलडोल उत्सव मनाया जाता है राम स्नेही पंथ द्वारा। वर्तमान राजस्थान निर्माण की प्रक्रिया पूर्ण हुई है एक नवंबर 1956 को। कपिल मुनि का मेला लगता है कोलायत में। तिम्मणिया नामक आभूषण पहना जाता है गले में। लांगुरिया गीत है भक्ति गीत। बादली के रचनाकार है चंद्र चंद्र सिंह बिरकाली। अगला क्वेश्चन है, लघु उद्योग को विपणन में सहायता प्रदान करने वाला प्रमुख संस्था कौन सा है? राजसीको। किराड़ू का सोमेश्वर मंदिर है गुर्जर प्रतिहार शैली का। सोनारगढ़ दुर्ग है धन व दुर्ग। अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम स्थापित किया जाने वाला राष्ट्रीय पार्क का नाम क्या है? तो कार्बेट नेशनल पार्क। भारत का सबसे विशाल हिमान हिमानी है सियाचिन। टिहरी पन बिजली कॉम्प्लेक्स किस एक नदी पर अवस्थित है? तो भागीरथी नदी पर। अगला क्वेश्चन है, सरयू नदी के किनारे कौन सा शहर स्थित है? तो अयोध्या स्थित है। यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। भारत में सर्वोत्तम चाय कहाँ पैदा होती है? तो असम में होती है। औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम किस देश में हुई थी? तो इंग्लैंड में। किस तिथि को विधि दिवस मनाया जाता है? 26 नवंबर को। भारत की राष्ट्रीय आय अनुमानित होती है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा। राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना में की गई थी? तो छठी पंचवर्षीय योजना में की गई थी। आपको इसका आंसर बताना है कि नाबार्ड की स्थापना कब की गई थी। इसका जवाब आप कमेंट में जरूर बताएं। वर्तमान में किस देश में एक दलीय प्रणाली कायम है? तो साम्यवादी चीन में। किस अधिनियम के अंतर्गत अंग्रेजों ने भारत में पहली बार सांप्रदायिक निर्वाचन मंडल प्रणाली को आरंभ किया था? तो भारत सरकार अधिनियम 1909 में। गांधी जी ने हिंद स्वराज की रचना की थी जब वे जहाज में इंग्लैंड से दक्षिणी अफ्रीका की यात्रा कर रहे थे। अगला क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन को समाप्त करने का निर्णय लिया था 22 फरवरी 1922 को बारदोली में हुए कांग्रेस की बैठक में।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में राज्य नीति निर्देशक तत्व को सम्मिलित करने की प्रेरणा किस देश के संविधान से मिली है? तो आयरलैंड से। अगला क्वेश्चन है, भारत के एंटोनी जनरल महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत का राष्ट्रपति करता है। भारत के राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के पद के खाली होने की स्थिति में जो व्यक्ति राष्ट्रपति के पद का निर्वहन करेगा वह भारत का मुख्य न्यायाधीश होगा। अगला क्वेश्चन है, भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के मध्य सन 1932 में हस्ताक्षरित पुनः समझौते पर प्रावधान था, तो हरिजनों के लिए आरक्षण सहित संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र का प्रावधान था। बुकर पुरस्कार जीतने वाले भारतीय मूल के प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो वी एस नॉयफॉल। अगला क्वेश्चन है, हल्दी घाटी के युद्ध में मुगलों और महाराणाओं, महाराणा के सैनिकों के साथ साथ दोनों पक्षों के जिन हाथियों ने बहुत वीरता दिखाई थी उनके नाम क्या थे? लूणा, राम प्रसाद, गजमुक्त, गजराज, ये चार हाथी थे। सोलह सौ उन्यासी में मुगल सम्राट औरंगजेब तथा राणा राज सिंह के मध्य उत्पन्न कटुता का प्रमुख कारण था, तो राणा राज सिंह द्वारा किशनगढ़ नरेश की पुत्री चारुमती से विवाह कर लेना। अगला क्वेश्चन है, बिजोलिया किसान आंदोलन में किस जाति के किसान सर्वाधिक संख्या में थे? तो धाकड़ जाति के जाट सर्वाधिक थे। ट्रेच कमीशन संबंधित है बेंगू किसान आंदोलन से। बेंगू किसान आंदोलन कब हुआ था? इसका आंसर आप कमेंट में जरूर बताएं। सन उन्नीस सौ अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय राजस्थान में कितनी सैनिक छावनियां थी? तो छह छावनियां थी। अगला क्वेश्चन है, 22 जून 1908 में चित्तौड़गढ़ में रासमी परगना स्थित मातृकुंडिया नामक स्थान पर कौन सा किसान आंदोलन प्रारंभ हुआ था? जाट किसान आंदोलन प्रारंभ हुआ था। शेखावाटी में ग्राम कटराथल में अप्रैल 1934 में किसके नेतृत्व में हजारों जाट महिलाओं ने किसान आंदोलन में भाग लिया था? तो किशोरी देवी ने। संप सभा की स्थापना की थी गुरु गोविंद सिंह ने, गुरु गोविंद गिरी ने, सॉरी गुरु गोविंद गिरी ने। ये स्थापना कब की गई थी? इसका आंसर आप कमेंट में जरूर बताएं। अगला क्वेश्चन है, डूंगरजी जवाहरजी किस जिले के थे? सीकर जिले के थे। जल जूनी एकादशमी मनाई जाती है भाद्रपद शुक्ल एकादशमी को। राजस्थान में वल्लभ संप्रदाय का प्रमुख धार्मिक स्थल कौन सा है? तो नाथ द्वारा। अगला क्वेश्चन है, चावंड शैली के प्रसिद्ध चितेरे नासरुद्दीन निसरदी ने रागमाला का चित्रण किस शासक के संरक्षण में किया था? तो अमर सिंह प्रथम के संरक्षण में। मारवाड़ी भाषा का विशुद्ध रूप कहाँ दृष्टिगत है? तो जोधपुर और उसके सीमावर्ती क्षेत्रों में है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की प्रथम निर्वाचित लोकतांत्रिक सरकार का गठन हुआ था? तो 3 मार्च उन्नीस सौ बावन को हुआ था। राज्य महाधिवक्ता व राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्यपाल करता है। राजस्थान निर्यात संवर्धन के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण संस्था कौन सी है? तो राजसिको। पिछवाइयों के चित्रण का मुख्य विषय क्या है? श्री कृष्ण लीला। राजस्थान में भित्ति चित्रों की चित्रकला तक चित्रकाल तक जीवित रहने के लिए एक आलेखन पद्धति है जिसे क्या कहते हैं? आरआईएस, आरआईएस बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में कार्यरत भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों का चयन करता है संघ लोक सेवा आयोग। राजस्थान के ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी उन्मूलन हेतु सबसे महत्वपूर्ण कार्यक्रम कौन सा है? समग्र ग्रामीण विकास कार्यक्रम। अगला क्वेश्चन है, राज्य में विश्व बैंक की आर्थिक सहायता से जिला गरीबी उन्मूलन योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है 25 जुलाई 2000 को। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में सर्वप्रथम पंचायती राज लागू किया गया था? तो राजस्थान में लागू किया गया था। इसका डिस्ट्रिक्ट आपको कमेंट में बताना है, कौन से डिस्ट्रिक्ट में सर्वप्रथम पंचायती राज लागू किया गया था और कब किया गया था और किसने किया था, ये आपको पता है तो कमेंट में जरूर बताएं। राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली कृष्णा पूनिया ने पदक जीता था डिस्कस थ्रो में। शेखावाटी क्षेत्र की कला संपदा के संरक्षण हेतु 28 जून 2006 को राजकीय संग्रहालय की स्थापना कहाँ की गई थी? तो सीकर में की गई थी। राज्य की पारंपरिक एवं विलुप्त हो रही कलाओं के संरक्षण और खोज एवं संवर्धन करने और उनका समन्वित विकास करने के उद्देश्य से स्थापित संस्था कौन सी है? भारतीय लोक कला मंडल उदयपुर।